सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा शाम के सात बज चुके हैं, हम लाइव आ चुके हैं। फटाफट सभी कैडेट्स जल्दी से लाइव आ जाएं। जिनको भी नोटिफिकेशन मिल चुका है सभी कैडेट्स फटाफट जल्दी से लाइव आ जाएं। आज का एक इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है, धमाकेदार क्लास होने वाला है, तो सभी कैडेट्स जल्दी से लाइव आ जाएं। और जो भी नए कैडेट्स हैं इस वीडियो को लाइव हो जाने के बाद देख रहे हो तो आप सभी को आपका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है, ताकि मुझे ये पता चलता है कि कितने कैडेट्स तक ये वीडियो पहुंच रहा है। तो फटाफट सभी कैडेट्स जल्दी से चैट बॉक्स में बता दीजिए कि आज की क्लास में कौन-कौन प्रेजेंट है। जो हमारे रेगुलर वाले कैडेट्स है भैया जल्दी से आ जाए, सभी लोग चैट बॉक्स में बता दीजिए, ठीक है। बहुत बढ़िया, सभी लोग आप सभी के चैट्स में पढ़ रहा हूँ और साथ में मैं आप सभी को रिप्लाई भी दे रहा हूँ चैट बॉक्स में। तो जल्दी से आ जाइए, आज का एक इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है। तो आज का हमारा पार्ट थ्री होने वाला है, जो हम NCC Question Paper को आज हम डिस्कस करने वाले, जो 2019 का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं आज, ठीक है। हम लगातार कोशिश कर रहे हैं एनसीसी का पार्ट वन, पार्ट टू, आज हमारा पार्ट थ्री होने वाला है। फिर ये 2019 का क्वेश्चन पेपर बूम फिनिश, ठीक है। तो इसीलिए सभी लोग जल्दी से जुड़ जाएं, ठीक है। तो चलिए बिल्कुल स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को। तो एक बात मैं आप सभी को बता दूं कि हमारी दो क्लासेस चलती है, एक मॉर्निंग को सात बजे चलती है और इवनिंग को एक सात बजे चलती है। तो आज की जो इवनिंग वाली क्लास है अभी की, तो मॉर्निंग को भी हमारी क्लास चलती है, तो दोनों भी टाइम आप सभी को लाइव आ जाना है। तो आज हम 2019 का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर डिस्कस कर रहे हैं। तो आज का हमारा पार्ट थ्री होने वाला है। तो ये सभी हमने पार्ट वन में देखा था ये सभी चीजें, ठीक है। तो उसके बाद ये हमने फिर पार्ट टू में देखा था यहाँ से पर्सनालिटी डेवलपमेंट के बारे में। तो आज हम पार्ट थ्री देखने वाले हैं। तो पार्ट थ्री होगा हमारा। चलिए, तो यहाँ से हमारा पार्ट थ्री स्टार्ट होता है। NCC B, B certificate examination 2019, 2019 part four specialised subject, जो कि 105 मार्क के लिए पूछा जाता है आपके B Certificate के Exam में। स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट के ऊपर कितने मार्क्स के लिए पूछा जाता है, तो 105 मार्क के लिए आपके B Certificate के Exam में पूछा जाता है। तो चलिए, पहला है आर्म फोर्सेस, जिसके ऊपर 15 मार्क के लिए क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है इसमें कि भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है और वर्तमान में इस पद पर कौन है, नाम लिखो। तो भैया भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है, तो भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति होते हैं। कौन होते हैं? राष्ट्रपति होते हैं। और अभी वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है, तो श्री रामनाथ कोविंद साहब है। कौन है? तो श्री रामनाथ कोविंद साहब है, जो कि पांच मार्क के लिए यह क्वेश्चन आपके Exam में 2019 में पूछा गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी भी पांच थल सेना कमान के नाम तथा उनके मुख्यालय के स्थान सहित लिखो। देखिए आप सभी को पाँच कमांड के नाम लिखना है, इंडियन आर्मी के पाँच कमांड के नाम लिखना है और साथ ही में उनके जो हेडक्वार्टर्स है वो कहाँ पे है वो भी आपको लिखना है। तो सबसे पहला है नॉर्थन कमांड, तो नॉर्थन कमांड का जो हेडक्वार्टर है वो उधमपुर में। उसके बाद में ईस्टर्न कमांड, ईस्टर्न कमांड का जो हेडक्वार्टर है वो कोलकाता में। साउथर्न कमांड, साउथर्न कमांड का जो हेडक्वार्टर है वो पुणे में। फिर south western command, south western command का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे, जयपुर में। फिर होता है वेस्टर्न कमांड, तो वेस्टर्न कमांड का जो हेडक्वार्टर है वो चंडी मंदिर में। ट्रेनिंग कमांड, तो ट्रेनिंग कमांड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो शिमला में। और एक होता है सेंट्रल कमांड, तो सेंट्रल कमांड का जो हेडक्वार्टर है वो लखनऊ में। तो आप सभी को इन सभी कमांड के नाम और उनके हेडक्वार्टर कहाँ पे ये पता होना चाहिए। आपके B और C सर्टिफिकेट के Exam में ये क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है, ऐसा एक भी साल नहीं है कि ये क्वेश्चन आपके Exam में न आया हो, ठीक है। तो इसीलिए सभी कैडेट्स अच्छे से ध्यान दो, फोकस्ड होकर ध्यान दो और एक एक चीजें आराम से समझिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि map reading, sorry next question नहीं है, नेक्स्ट टॉपिक हमारा फिर होता है भैया आपका मैप रीडिंग का टॉपिक आता है। तो 25 मार्क के लिए आपके मैप रीडिंग के ऊपर पूछा जाता है, ठीक है। 2019 में 25 मार्क के लिए पूछा था मैप रीडिंग के बारे में। तो पहला क्वेश्चन पूछा है उन्होंने कि कंपास के किन्हीं 10 हिस्से पुर्जों के नाम लिखो। तो कंपास के, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे भी लिख दूँ मैं, वेरी वेरी आईएमपी, ठीक है, वेरी वेरी आईएमपी, जो कि हर साल आपके Exam में ये पूछा जाता है। ऐसा एक भी साल नहीं है कि ये B Certificate के Exam में पूछा ना गो, ठीक है, पूछा न गया हो, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन ही इतने इजी है और इतने डिफिकल्ट नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है जो हर साल पूछे जाएँगे वो सारे क्वेश्चन मैं बताऊँगा आपको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी बताऊँगा, ठीक है। तो कंपास के किन्हीं दस हिस्सों पुर्जे के नाम लिखो। तो tongue, lead, lubber line, okay lubber line, direction mark, clamping screw, arrowhead, setting value, prism, hair line, window, ठीक है। ये आप सभी को दस नाम लिखना है, ठीक है। आप सभी के चार्ट्स मैं पढ़ रहा हूं, सभी लोग चार्ट बॉक्स में बताओ कि कौन कौन प्रेजेंट है क्लास में, लेट नहीं होना है। हमारी क्लासेस दो टाइम चलती है, एक मॉर्निंग को सुबह सात बजे और एक इवनिंग को सात बजे चलती है, तो सभी को शार्प सात बजने से पहले लाइव आ जाना है। तो चलिए कंपास के किन्हीं दस हिस्सों पुर्जों के नाम तो क्या है, टंग है, लीड है, लबर लाइन है, डायरेक्शन मार्क है, क्या कैंपिंग क्लैंपिंग स्क्रू है, एरोहेड है, सेटिंग वैल्यू है, प्रिज्म है, हेयर लाइन है, विंडो है, ठीक है। अगर आप इन पार्ट्स को ऐसे इंग्लिश में भी लिखोगे ना तो भी आपको जो है आउट ऑफ मार्क्स मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आप सभी इन पार्ट्स को ऐसे के ऐसे इंग्लिश में भी लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आप इंग्लिश में ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैप रीडिंग में उत्तर के कितने प्रकार होते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि भैया उत्तर के कितने प्रकार होते हैं, मैप रीडिंग में उत्तर के कितने प्रकार होते हैं, छह मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। तो वास्तविक उत्तर, चुंबकीय उत्तर और ग्रिड उत्तर, ठीक है। ट्रू नॉर्थ, मैग्नेटिक नॉर्थ और ग्रिड नॉर्थ, ठीक है, ये तीन उत्तर के प्रकार होते हैं। टाइप्स ऑफ नॉर्थ आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि टाइप्स ऑफ नॉर्थ, उत्तर के प्रकार लिखो, तो ट्रू नॉर्थ, मैग्नेटिक नॉर्थ और ग्रिड नॉर्थ, वास्तविक उत्तर, चुंबकीय उत्तर और ग्रिड उत्तर, ठीक है, ये तीन उत्तर के प्रकार होते हैं, आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था 2019 में, तो निम्नलिखित के रूढ़ी चिन्ह के चित्र बनाओ, ठीक है। तो अभी आपको जो है इन सभी के चित्र बनाना है, ठीक है, इनके कन्वेंशनल साइन बनाना है। सुनिए सभी कैडेट्स, इसके आप सभी को कन्वेंशनल साइन बनाना है, मंदिर, कब्रिस्तान, किला, गिरजाघर, युद्ध मैदान, ठीक है, इन सभी के आप सभी को आप सभी बना लेना, ठीक है, ये जो है कन्वेंशनल साइन। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट जो है field craft and battle craft, very very हमारा जो मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक आया है field craft and battle craft, इसके ऊपर 25 मार्क के लिए 2019 के पेपर में पूछा गया था, ताकि आपको थोड़ा सा एक हिंट मिल जाए कि आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं, ये आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। जो क्वेश्चन का जो लेवल होता है वो कैसे होता है वो भी आपको इस जो ये 2019 का पेपर है ना, इससे आप सभी को समझ में आ रहा है। तो चीजें क्यों दिखाई देती है, most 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 very very IMP, जो कि ऐसा कोई भी साल नहीं है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ना गया हो, ठीक है, ऐसा एक भी साल नहीं है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ना गया हो, हर साल ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। चीजें क्यों दिखलाई देती है, चीजें क्यों दिखाई देती है, तो चीजें क्यों दिखाई देती है, तो इन कारणों से चीजें हमें दिखाई देती है। आकार है, चमक, छाया, सतह, फासला, तिमिर चित्र, हरकत, ठीक है, इनके जरिए हमें चीजें दिखाई देती है, ठीक है, आकार, चमक, छाया, सतह, फासला, तिमिर चित्र और हरकत, ठीक है, जो कि 10 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया था। आप सभी जो है ये सारे पॉइंट उसमें लिख सकते हो, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कि फासले का अनुमान लगाने के तरीकों के नाम लिखो। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेरी वेरी आईएमपी, जो कि अगर आप B Certificate के भी कैडेट्स हो या C Certificate के भी कैडेट हो, अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, रट लो सभी कैडेट्स, सभी कैडेट्स, आप सभी को बोल रहा हूं मैं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। ये, ये तो 2019 में 10 मार्क के लिए पूछा था उन्होंने, लेकिन ये क्वेश्चन यहाँ पे आपको 5 मार्क के लिए मिलने वाला है, ठीक है। अभी से सभी कैडेट्स चुटकी बजाते हुए सभी लोग याद रख लो। तो फासले का अनुमान लगाने के तरीकों के नाम लिखो, जिसको हम जजिंग डिस्टेंस कहा जाता है, मेथड्स ऑफ जजिंग डिस्टेंस, जो दूरी का अनुमान होता है। ये क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछ सकता है कि दूरी का अनुमान लगाने की विधियां लिखो, दूरी का अनुमान लगाने की विधियां लिखो, या मेथड्स ऑफ जजिंग डिस्टेंस, ठीक है, मेथड्स ऑफ जजिंग डिस्टेंस, इस तरीके से भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फासले का अनुमान लगाने की विधियां लिखो, ऐसे भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो भैया क्या आंसर हो जाएगा इसका? तो इकाई का तरीका, दिखाई का तरीका, ब्रैकेटिंग विधि, सेक्शन औसत विधि, की रेंज विधि और हाल्विंग विधि। ये जो है क्या है, ये मेथड से दूरी का अनुमान लगाने के मेथड से, जजिंग डिस्टेंस के मेथड से। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं कि unit, unit measurement method, appearance method, bracketing method, section average method, key range method और हाल्विंग मेथड। ठीक है, ये जो है छह दूरी का अनुमान लगाने की विधियां है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, सभी कैडेट्स ध्यान दीजिएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें। अगर सेशन अच्छा लग रहा हो ना तो सभी लोग एक बार लाइक बटन दबा दीजिए ताकि मैं भी मोटिवेट होता रहूं। सभी कैडेट्स फटाफट ना एक बार लाइक बटन दबा दीजिए। ठीक है, आप सभी कैडेट्स ना लाइक बटन दबाने में ना बहुत ही कंजूसी करते हो, समझ नहीं आता यार किसके लिए बचा के रख रहे हो लाइक को, लाइक को किसके लिए बचा के रख रहे हो, शादी में दहेज देने वाले हो या किसी को बर्थडे में गिफ्ट देने वाले हो लाइक को। तो फटाफट एक बार सभी लोग लाइक बटन दबा दीजिए ताकि मैं भी मोटिवेट होता रहूं। चलिए उसके बाद एक क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा आपके एग्जाम में जो 2019 में पूछा गया था कि फासला असल में ज्यादा क्यों दिखाई देता है, फासला असल में ज्यादा क्यों दिखाई देता है। ठीक है, जब हम आ देखते हैं तो फासला जो है वो ज्यादा क्यों दिखाई देता है, क्या रीजन है, क्या रीजन, हमें यहाँ पे रीजन बताना है कि फासला असल से ज्यादा क्यों दिखाई देता है। तो भैया कब ज्यादा दिखाई देता है फासला, ठीक है, जो दूरी होती है वो ज्यादा क्यों दिखाई देती है, तो कम प्रकाश का होना। अगर प्रकाश कम होता है तो सिंपल सी बात है आपको सही तरीके से जो डिस्टेंस है दोनों, ये जो दूरी है वो सही तरीके से आपको दूरी नहीं दिखाई देगी। ठीक है, कम प्रकाश का होना, देखने वालों की आंख के सामने सूरज का होना, जी हाँ बिल्कुल, अगर सन हमारे सामने होता है, आंखों के सामने होता है, अगर हम सामने देख रहे हैं सूरज हमारे आंखों पे गिर रहा है तो क्या होगा, हम देख पाएंगे आगे सही तरीके से नहीं देख पाएंगे। ठीक है, लक्ष्य का निकट वस्तुओं की अपेक्षा से छोटा होना, जो हमारा टारगेट है हम जहां पे भी देखते हैं अगर वो टारगेट एकदम छोटा होता है, बिल्कुल छोटा है मान लो, तो कैसे दिखेगा, वो नहीं दिखेगा ना। अगर आपका टारगेट ही छोटा होगा तो वो सही तरीके से नहीं दिखाई देगा, अगर आपका टारगेट ही बड़ा है तो आप जो है उसको सही तरीके से देख सकते हो। फिर घाटी से होकर देखना, अगर आप किसी घाटी से होकर देख रहे हो आपके टारगेट को, आपके लक्ष्य को, तो जो है जो फासला है उस टारगेट के बीच का, मान लो ये टारगेट है, यहाँ पे आप हो और आप घाटी से होकर जो है आपके टारगेट की तरफ देख रहे हो, ठीक है, तो फा, फासला जो है क्या होगा, वो असल से ज्यादा दिखाई देगा। तो जब देखने वाला ऊपर से नीचे देख रहा हो, अगर देखने वाला जो है आप मान लो ऊपर हो और ऊपर से आप क्या कर रहे हो तो नीचे देख रहे हो, तो तभी भी क्या है आप सभी को फासला है वो क्या दिखाई देता है, तो ज्यादा दिखाई देता है। ठीक है, तो यही कारण है, यही रीजन है, इसके वजह से जो है फासला हमें असल से ज्यादा दिखाई देता है, जो कि पांच मार्क के लिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। चलिए आप सभी को एक बात मैं बता दूं यहाँ पे, तो जिन बच्चों की अभी तक कुछ भी पढ़ाई नहीं हुई है उन बच्चों के लिए MISSION NCC ने mission NCC model question paper को लॉन्च किया है, आप देख सकते हो।
ऐसे ही बिल्कुल सेम आपका जो बी का एग्जाम होता है, सी का एग्जाम होता है, सेम ऐसे ही आपका एग्जाम होता है। अब अंधेरा होने से आपको नहीं दिखाई देगा, लेकिन आप देख सकते हो आपके स्क्रीन के ऊपर आप सभी को अच्छे से दिखाई देगा। तो देखिए, जिन भी बच्चों की पढ़ाई अभी तक नहीं हुई है, ठीक है, आपका एग्जाम मान लो अभी दो तीन दिन, पाँच छह दिन, एक महीने बाद आने वाला है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि भैया पढ़े तो पढ़े क्या, करे तो करे क्या, ठीक है, कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से, क्या हैंडबुक लेके बैठ जाए या कौन से क्वेश्चन पढ़े, ये सभी अगर आपके अंदर डाउट्स है ना, तो उन डाउट्स को निकाल दीजिए। Mission NCC model question paper आपके लिए, आप जो है इनके माध्यम से आप आपकी पढ़ाई अच्छे से कर सकते हो। लेकिन एक बात बता दूं, इसके लिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ये एक पेड कोर्स है, ठीक है। अब बात करते हैं कि B Certificate के कोर्स में आप सभी को क्या मिल रहा है। तो अगर आप B Certificate के कैडेट हो, आप पहली बार Exam देने जा रहे हो, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या क्या पढ़ना है, तो देखिए इसके लिए जो है आप सभी को B Certificate के कोर्स में टोटल आठ क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल इसी तरीके से ना आपको आठ क्वेश्चन मिलेंगे, क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, आठ इनके आंसर शीट्स मिलेंगी, दो प्रैक्टिकल पेपर मिलेंगे, छह topic wise notes, quiz test और एक क्वेश्चन बैंक मिलने वाला है, जिसमें दो सौ सत्तर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर साल आपके Exam में पूछे जाते हैं, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन पेपर। अगर आप पूरी तरीके से छुड़ा के जाते हो, अच्छे से प्रैक्टिस करके जाते हो, तो आप आपके B Certificate के Exam में आराम से अच्छे ग्रेड से पास हो सकते हो, मैं ये यकीन के साथ बोल सकता हूं। अब बात करते हैं B Certificate के कोर्स के फीस के बारे में। तो B Certificate की कोर्स की जो फीस है वो वन नाइनटी नाइन रुपीज है, एक सौ निन्यानवे रुपए है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हो। नीचे मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया है, उस व्हाट्सएप नंबर पे आप सभी को हाई MISSION NCC इस तरीके से एक मैसेज भेजना होगा। चलिए अब बात करते हैं, अगर आप NCC C certificate के कैडेट हो, आपको सी का Exam देना है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि सी का Exam आता कैसे है, क्वेश्चन का लेवल कैसे होता है, आपको पेपर कैसे लिखना है, ठीक है, अगर ये सारे डाउट्स है आपको या आपकी पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं हुई है, तो Mission NCC model question paper आपको जरूर हेल्प करेंगे आपके Exam को क्लियर करने में। तो C Certificate के Exam में आपको टोटल इसी तरीके से दस क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, टोटल दस क्वेश्चन पेपर और उनके दस आंसर शीट, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह topic wise notes, quiz test और आपको मिल रहा है एक क्वेश्चन बैंक जिसमें दो सौ सत्तर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इतना सब कुछ आपको एक सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है, वन नाइनटी नाइन रुपीज में मिल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप C Certificate के कोर्स को भी परचेस कर सकते हो, नीचे मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चों के मन में एक डाउट है कि सर हम इन क्वेश्चन पेपर को कैसे परचेस करें, इसके लिए पेमेंट कैसे करें, सर क्वेश्चन पेपर हमें कितने समय बाद मिलेंगे, ठीक है, पेपर क्या सर हमारे घर में आएंगे क्या, क्या है क्या, सभी डाउट सभी क्लियर करते हैं, ठीक है। तो आप सभी को बता दूं कि ये क्वेश्चन पेपर देखिए आप सभी को पेमेंट के लिए फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम यूपीआई और व्हाट्सएप पे, ये सारे डिजिटल पेमेंट्स ऑप्शन होंगे, आप इनके जरिए आपका पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है उसका स्क्रीनशॉट निकाल के फिर इसी नंबर पे भेज देना है। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट भेजोगे कुछ ही समय में कुछ ही सेकेंड में नहीं, कुछ ही मिनट में आपको जो है ये पेपर आपके व्हाट्सएप पे आएंगे। तुरंत ये सभी क्वेश्चन पेपर आपके व्हाट्सएप पे आएंगे, पीडीएफ फाइल में आएंगे। ध्यान दीजिएगा, पीडीएफ फाइल में आएंगे। जब चाहे तब उन पीडीएफ्स को आप कभी भी पढ़ सकते हो, ठीक है। और पेपर की जो लैंग्वेज है वो हिंदी है और पेपर सिर्फ आर्मी विंग वालों कैडेट्स के लिए, नेवी और एयर वाले आप सभी को सिर्फ कॉमन सिलेबस का पेपर मिल सकता है, स्पेशलाइज्ड का नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ही परचेस करिए, कोई जबरदस्ती नहीं है, ऐसा नहीं कि हर किसी को करना ही पड़ेगा, ठीक है, कोई जबरदस्ती नहीं है, ठीक है। इंटरेस्टेड हो तो कर सकते हो। अब बहुत सारे बच्चों के मन में एक, अ, ये आ रहा है, डाउट आ रहा है कि सर आप फ्री क्यों नहीं देते हो, ठीक है, क्वेश्चन पेपर। तो देखिए, मैंने पिछले साल क्वेश्चन पेपर को फ्री दिया था, कुछ पे-, क्वेश्चन पेपर मैंने फ्री दिए थे। तो बच्चे क्या करते हैं, रिस्पॉन्स नहीं होता है बच्चों का, बच्चे बिल्कुल पढ़ाई नहीं करते, ठीक है। फ्री में अगर क्वेश्चन पेपर दिया जाए ना आपको, बिल्कुल नहीं करोगे आप पढ़ाई, मुझे पता है, क्योंकि भैया जो फ्री वाली चीजें हैं ना, फ्री वाली चीजें ना हमें हजम ही नहीं होती है, ठीक है। हमारे स्कूल में हमें पढ़ाया जाता है फ्री में, लेकिन तो भी हम ट्यूशन लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि फ्री का ज्ञान ना हमें हजम ही नहीं होता है, इसलिए इसका पेड कोर्स लगना, लगना, पेड कोर्स रखना पड़ रहा है, ठीक है। इसीलिए आप सभी को इसके लिए पेमेंट करना पड़ेगा। जब आप इन्वेस्ट करोगे भैया, जब आप इन्वेस्ट करोगे तभी तो सीखोगे। क्या फ्री में कितना सीखोगे बताओ मुझे, सभी कैडेट्स बताओ कि फ्री में कितना सीखोगे, ठीक है। कुछ ना कुछ इन्वेस्ट तो करना ही पड़ेगा, सिर्फ लेना ही नहीं, थोड़ा सा देना भी तो आना चाहिए। कुछ सीखना, कुछ नहीं सीखने के लिए कुछ नया तो करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ही करिए, अगर इंटरेस्टेड ना हो तो कोई जरूरत नहीं है भैया, जबरदस्ती किसी को नहीं है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मुझे पास होना है, पढ़ाई नहीं हुई है, तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे ये भी बोल रहे हैं कि सर आप रोज वीडियो में इतना सारा क्यों बोलते हो, ठीक है। तो भैया देखिए, ये जो आप अभी तो आप लाइव हो सभी बच्चे, ठीक है। लाइव हो जाने के बाद ये वीडियो वो बच्चे देखेंगे ऑफलाइन में, ठीक है, उनको कब हजारों बच्चे रोज रेगुलर रेगुलर देखेंगे तो उनको भी तो पता चाहिए, उनकी भी पढ़ाई नहीं हो सकती है, ठीक है। तो कोई इस वीडियो को एक महीने दो महीने बाद देखेगा तो उनको भी तो पता चलना चाहिए कि भैया कोर्स के बारे में, तो इसीलिए थोड़ा सा एड प्रमोशन करना होता है, ठीक है। तो चलिए, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो कर सकते हो, अगर इंटरेस्टेड नहीं हो तो कोई बात नहीं है। तो चलिए हमारे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया introduction to infantry weapons and equipment, जो कि 15 मार्क के लिए पूछा जाता है, introduction to infantry weapons and equipment. तो इन्फेंट्री में, और एक बात मैं आप सभी को बता दूं कि मैंने एक MISSION NCC का व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, उस व्हाट्सएप ग्रुप में वही बच्चे ज्वाइंट है जिन्होंने इस कोर्स को परचेस किया है, ठीक है। इस कोर्स को परचेस किया है वो सारे बच्चे जो है MISSION NCC व्हाट्सएप ग्रुप में है, उन सभी को हम संडे के दिन हम सभी कैडेट डिस्कस करते हैं। और ये जो सभी जो चीजें मैं पढ़ाता हूँ डेली, ठीक है, डेली रोज के पीडीएफ उनको जो है उनके व्हाट्सएप ग्रुप में जो है उनको मिल जाते हैं MISSION NCC व्हाट्सएप ग्रुप में। अगर आप भी उस ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो आप सभी को कोर्स को परचेस करना पड़ेगा और आपकी जो प्रिपरेशन है और अच्छे से आपकी प्रिपरेशन होगी। तो चलिए, इन्फेंट्री में प्रयोग होने वाले किन्हीं पांच हथियारों के नाम लिखो। इन्फेंट्री में प्रयोग होने वाले किन्हीं पांच हथियारों के नाम लिखो। तो भैया इन्फेंट्री में कौन-कौन से हथियार होते हैं? तो Seven point six two M M S L R हो गया, five point five six M M INSAS है, एल एम जी है, ठीक है, ए के फोर्टी सेवन है, एच ई ग्रेनेड है, ठीक है, टू इंच या फिफ्टी वन एम एम मोर्टार है, ठीक है। ये सारे के सारे जो है इन्फेंट्री में प्रयोग होने वाले हथियार है, इन्फेंट्री बटालियन में भी प्रयोग होने वाले हथियार है, आप सभी को पता होना चाहिए, जो कि 10 मार्क के लिए ये क्वेश्चन पूछा गया था आपके एग्जाम में। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, तो 5 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। तो भा, भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? वेरी इजी है, इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति साहब होते हैं, इस बात को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। सभी कैडेट ध्यान दीजिए, भारतीय सेना का जो सर्वोच्च कमांडर होता है, चाहे वो नेवी हो, एयर हो, चाहे एयरफोर्स हो, इंडियन ओके इंडियन आर्मी हो, इंडियन नेवी हो और इंडियन एयरफोर्स हो, इन तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है, भारत का राष्ट्रपति होता है, ठीक है। इन से इन तीनों सेनाओं के सबसे ऊपर कौन होता है? तो भारत के राष्ट्रपति होते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद में भारत सेना का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो भारत सेना का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो परमवीर चक्र है। कौन सा है? तो परमवीर चक्र है। अभी तक 21 जवानों को परमवीर चक्र दिया गया है, 21 सोल्जर्स को अभी तक परमवीर चक्र दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है किसे परमवीर चक्र दिया गया है? तो मेजर सोमनाथ शर्मा साहब को, मेजर सोमनाथ शर्मा साहब को सबसे पहले परमवीर चक्र दिया गया। चलिए उसके बाद में एक इन्फेंट्री सेक्शन में कितने जवान होते हैं? तो एक इन्फेंट्री सेक्शन में 10 जवान होते हैं। कितने? तो 10 जवान होते हैं। चलिए एनसीसी में कैडेट का सर्वोच्च रैंक क्या होता है? तो एनसीसी कैडेट, एनसीसी में कैडेट का सर्वोच्च रैंक एसईओ होता है। एसईओ का मतलब होता है सीनियर अंडर ऑफिसर, आप सभी को पता है, ठीक है। Chief of the army staff का नाम क्या है? तो chief of the army staff का नाम क्या है? तो द जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। क्या है? तो general Manoj Mukund Naravane. Chief of the army staff कौन है? सेनाध्यक्ष कौन है? तो जनरल मनोज मुकुंद नरवणे साहब है, ठीक है। चलिए आई होप कि आपको ये भी अच्छे से समझ में आया होगा। अब बात करते हैं मिलिट्री हिस्ट्री। मिलिट्री हिस्ट्री के ऊपर आपके एग्जाम में 15 मार्क के लिए पूछा गया था 2019 में, ठीक है। तो 2019 में पूछा गया, तो इसमें सबसे पहला है पहला भारत पाक युद्ध कब हुआ था? तो पहला भारत पाक युद्ध कब हुआ था? तो 1965 में, 1965 में जो है पहला भारत पाक युद्ध हुआ था। उसके बाद में भारत और चीन के बीच युद्ध कब हुआ था? ठीक है, भारत और चीन के बीच युद्ध कब हुआ? 1962 में, उन्नीस सौ बासठ में जो है भारत और चीन के बीच में युद्ध हुआ था, ठीक है। सेना का मुख्यालय कहां पर है भैया? तो सेना का मुख्यालय बिल्कुल दिल्ली में स्थित है, नई दिल्ली में है। चलिए उसके बाद में प्रथम फील्ड मार्शल का नाम है, प्रथम फील्ड मार्शल का नाम क्या है? इंडिया का फर्स्ट फील्ड मार्शल किसे बनाया गया? तो भैया सैम मानिक शाह को बनाया। किसे?
तो सैम मानिकशॉ को इंडिया का फर्स्ट फील्ड मार्शल बनाया गया। Chief of the air staff का नाम क्या है? तो chief of the air staff का नाम क्या है? तो air chief marshal R K S Bhadauria साहब। कौन है? तो air chief marshal R K S Bhadauria साहब है, ठीक है। तो फिर उसके बाद में कारगिल युद्ध कब हुआ? तो 1999 में कारगिल युद्ध हुआ, आप सभी को पता है। 1999 में कारगिल युद्ध हुआ, ये भी आप सभी को पता है, ठीक है। क्लियर है सभी कैडेट्स? फिर से एक बार बता दूं, भारत पाक युद्ध 1965 में हुआ, भारत और चीन के बीच में युद्ध 1962 में हुआ, सेना का मुख्यालय नई दिल्ली में। प्रथम फील्ड मार्शल जो है सैम मानिकशॉ, सैम मानिकशॉ साहब को बनाया गया। Chief of the air staff का जो नाम है वो air chief marshal R K S Bhadauria साहब है और कारगिल युद्ध जो है वो 1999 में हुआ, ठीक है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है जो आपके 2019 के एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। चलिए उसके बाद बात करते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तरी कमांड में कितने कोर है और उनके नाम लिखो, ठीक है। उत्तरी कमांड जो नॉर्दर्न कमांड है, तो नॉर्दर्न कमांड में कितने कोर है? तो भैया नॉर्दर्न कमांड का हेडक्वार्टर तो सबसे पहले उधमपुर में, ये बात ध्यान दीजिएगा। नॉर्थ, ओके सॉरी, हाँ ओके सही बात है, ओके उत्तरी, ठीक है, यहाँ पे साउथर्न हो गया, ये गलत हो गया, चलिए कोई बात नहीं है। तो उत्तरी कमांड, ठीक है, उत्तरी कमांड नॉर्दर्न कमांड का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? तो उधमपुर में। तो नॉर्थन कमांड में कितने हेडक्वार्टर है? सॉरी हेडक्वार्टर नहीं, हेडक्वार्टर तो उधमपुर में, तो कितने कोर है, कोर, ठीक है, कितने कोर है? तो आप देख सकते हो तीन कोर है, ठीक है, लेह, श्रीनगर और नगरोटा में, ठीक है, लेह, श्रीनगर और नगरोटा में जो है ये तीन कोर है, आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। 14 कोर्स, 15 कोर्स और 16 कोर्स, ठीक है, ये तीन कोर है, आप सभी को पता है। ये रोमन, रोमन लैंग्वेज में जो नंबर्स दिखे, दिखाई देंगे आपको, तो वो ये, ये हो जाएगा 14 कोर्स, ठीक है, 14 कोर्स, ये 15 कोर और उसके बाद में ये 16 कोर, ठीक है, आप सभी को पता होना चाहिए। 15 कोर लेह, 16, ओके नहीं एक मिनट, 14 कोर लेह, सिक्स, 15 कोर श्रीनगर और 16 कोर नगरोटा, ठीक है, ये आप सभी को अच्छे से पता होना चाहिए। फिर से एक बार बता दूं कि 14 कोर लेह, ठीक है, 15 कोर श्रीनगर और 16 कोर नगरोटा, ठीक है, ये आप सभी को पता होना चाहिए। यहाँ पे नॉर्थन हो जाएगा, ठीक है, तो नॉर्थन कमांड का जो हेडक्वार्टर है उधमपुर में और नॉर्थन कमांड में ये तीन कोर आते हैं, जो कि 6 मार्क के लिए आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में। चलिए सभी कैडेट्स, आप सभी के मैं चार्ट्स पढ़ रहा हूं, ठीक है, टेंशन ना लीजिए, ठीक, सभी के चार्ट्स मैं पढ़ रहा हूं, ठीक है।
सिर्फ यहां से मैं आपके नाम ही नहीं ले सकता हूं। चलिए, कम्युनिकेशन जो कि 10 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है कम्युनिकेशन का, तो वर्तमान समय में प्रचलित संचार माध्यम कौन कौन से हैं, ठीक है, वर्तमान समय में प्रचलित संचार माध्यम कौन कौन से, उनके नाम लिखो। आप सभी को पता है कि व्हाट्सएप है, फेसबुक है, ट्विटर, गूगल, मैसेंजर, ठीक है, ये सारे, और आपको लगता है टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, बाकी के भी डाल सकते हो, ठीक है, जो कि 5 मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भैया कम्युनिकेशन क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। कम्युनिकेशन की डेफिनेशन यहाँ पे आपको पूछा गया है। तो कम्युनिकेशन का मीनिंग क्या होता है, तो कम्युनिकेशन का अर्थ सूचना का एक स्थान दूसरे स्थान पर स्थानांतर, जिसे सूचना कम्युनिकेशन कहते हैं। कम्युनिकेशन का अर्थ है सूचना का एक स्थान दूसरे स्थान पर स्थानांतरण, जिसे सूचना कम्युनिकेशन कहते हैं, ठीक है। चलिए कम्युनिकेशन के प्रकार, तो कम्युनिकेशन के प्रकार है कि मौखिक कम्युनिकेशन, गैर मौखिक कम्युनिकेशन, दृश्य कम्युनिकेशन, लिखित कम्युनिकेशन और औपचारिक एंड अनौपचारिक कम्युनिकेशन, ठीक है। तो ये सभी के सभी कम्युनिकेशन के प्रकार है। मौखिक कम्युनिकेशन, गैर मौखिक कम्युनिकेशन, दृश्य कम्युनिकेशन, लिखित कम्युनिकेशन और औपचारिक और अनौपचारिक verbal and non verbal communication, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो है ये कम्युनिकेशन के टाइप से आप सभी को ये पता होना चाहिए, जो कि आपके Exam में पूछा गया था, ठीक है। तो चलिए ये हो गया भैया, आज हमने आ, जो क्वेश्चन थे सारे के सारे स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट के 105 मार्क के हमने क्वेश्चन आज के इस वीडियो में डिस्कस किए, आज की इस क्लास में डिस्कस किए, ठीक है। यह आज का हमारा पार्ट थ्री था, ठीक है, पार्ट थ्री था आज का हमारा। अगर आप में से बहुत सारे बच्चों ने पार्ट वन, पार्ट टू नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है लिंक मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करो, वहां से पार्ट वन पार्ट टू देख लो, ठीक है। या आपको देखिए यहाँ पे जो है कुछ देर बाद वीडियो आएगी, अभी आएगी कुछ देर बाद, उसके ऊपर क्लिक करके वहां से भी देख सकते हो। यहाँ पे क्लिक कर दो, यहाँ पे आपको एनसीसी स्पेशल क्लास की वीडियोस दिख जाएगी, वहां वहां से भी आप सारी वीडियोस देख सकते हो, ठीक है। तो जितने भी बच्चे अभी तक देख रहे हैं बहुत बढ़िया, सभी कैडेट्स, ठीक है, सभी लोग बहुत बढ़िया, इतने सारे बच्चे देख रहे हो सभी। चलिए तो आप सभी लोग अभी खाना खा लीजिए अच्छे से बिल्कुल, और आराम से बिल्कुल सो जाइए। और सुबह हमारी सात बजे क्लास चलती है, तो सात बजे आप सभी को सुबह सात बजे क्लास को आना भी है। तो बिल्कुल सभी कैडेट्स जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो बिल्कुल मिलेंगे कल की सुबह वाली क्लास में, सभी को गुड नाइट। तो मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।